असलाम वालेकुम एवरीबडी Welcome back to my channel, मेरा नाम है रिहान and today we are here with in your tutorial तो गाइस आज हम क्या study करने वाले हैं, Today we will discuss revolt of 1857 और यह होगा in sekao की format में अफकोस अफकोस हम यहां पे पहले थोड़ी बहुत थेवरी पढ़ेंगे, थोड़ा सा basic दिखेंगे कि यह revolt किसके related था first word of independence का जाता है यह तो हम सभी पढ़ेंगे बठा यह होगा इमसी काउ की format में ठीक है definitely यह वीडियो काफी important होने वाला है UPSC के एक्जाम्स के लिए JKPAC के एक्जाम्स के लिए JKSSB एक्जाम्स के लिए definitely a lot to know, a lot to discuss as always but before we begin आप अपने सुल्तान को वे इंतहां मुहबद बख्षियो इस वीडियो को लाइक करके और इस चैनल के सब्सक्राइब करके आपको क्या करना है? educate all को सब्सक्राइब करना है तो चलिए स्टार्ट करते है आज की इस वीडियो को with the basics, basic क्या कहता है अगर हम देखें, यह इसका causes क्या था ठीक है ना, the Indian rebellion of 1857 जिसको क्या नाम दिया गया है? फिस्ट वार ओफिंडेंट्डेंट्स और यह कब हुआ था? May 10, 1857 में हुआ था और याद रखना जगा यह मीरत में हुआ था मीरत में यह हुआ था फिस्ट वार ओफिंडेंट्डेंट्स जिसको कहते हैं, रिवाल्ट आफ 1857 ठीक है, और हम देखें तो यह पहला था, जो लार्ड सिकल पे पहला हुआ था, फर्स्ट वार था, अफकोर्स सभी ने पार्टिस्पेर्ड नहीं किया था, बढ़ हाँ, यह लार्ड सिकल पे पहला हुआ था, यह ऐसा रिवाल्ड था, किस यह अफिजाएं, अगर आप उसको चैलनज करोंगे, उसको एवर थो खरोगे और आप सुक्सिज हो जाओगे, नहीं आइडीयाज लाने में, नहीं चैलनश, मतलभ नहीं आयाईडीयासु。 अपराने को खत्म चो खत्में में तो इसको भुलेंगे हैं पड़एं, पुरह को समझ में आया होगा तो देखं लेते हैं क्या होता है कि ये था फ्रस्ट मैजर था लार्ज स्गिल था ठीक है यह company के हलाव था first यह first नहीं था पर इसे पहले बहुत ज़्यादा mutinus हो चुखी थी बटा इसको भी माना ज़्यादा यह large skill पे था ठीक है अगर हम देखें तो यह unsuccessful था ठीक है बट अगर हम देखें तो इसने एक effect रखा लोगों के अंदर कि हाँ हम अजादी के लिए लड़ सकते हैं यह changes इसने लाई थी इंडियन nationalism movement में ठीक है काज़ज देख लेते हैं main काज़ज क्यों होते हैं वैसे इसकी पिछे तो हजारों काज़ज हैं लेकर हम यहाँ पे देख लेते हैं क्यों होते हैं असमें जो था ना discontent लोगों में था जो grieving यह बी नहीं है यह जी है जो grieving discontent था company rules के related उसमें क्या था about अगर हम देखें इंडिया का पूरा map देखें ना तो इसमें two third जो था वो जो area था वो किस के पास था ब्रेटिश के पास था ठीक है और जो one third था वो princely state के पास था बड़ यह जो princely state थी यह किसके paramount power के अंदर रहते थे यह British paramount power के अंदर रहते थे इसका यह मतलब है कि हाँ यह internal matter discuss कर सकते थे बड़ यह external matter जो हो गया trade and affairs, foreign services जो भी थे यह खुद से नहीं decide कर सकते थे इसके लिए British की अजासर लेना पड़ती थी पहले ठीक है, जिसको हम कहते है subsidiary alliance सबने sign का रखी थी और इस वाज़े से यह कुछ का नहीं पैदा थे बाद में अगर हम देखें डलहावजी जब आता है तो डलहावजी एक नहीं doctrine लाता है जो कहते है इसमें क्या होता है कि जो भी रूलर है अगर वो मर जाता है और उसका अगर लीगल legitimate हायर नहीं है तो फिर वो जो प्रिंसली स्टेट होगी वो सिधा बृतिश हकूमत के अधीम चली जाएगी इसका क्या मतलब है, एक प्रिंसली स्टेट है यहां पर अफकोस एक रूलर होगा अगर यह मर जाता है और अगर इसका तो चलो इसका अगर legitimate कोई भी इसका चिल्ड है कोई भी बचा है इसका अगर वो है ठीक है, biological सान है तो ठीक है यह continue रहेगी, autonomous रहेगी ठीक है, semi autonomous बोलेंगे इसको अगर इसका कोई भी legitimate सान नहीं है तो क्या होगा, यह जो प्रिज्ड लिस्टेट होगी यह automatically इस्ट इनियो कोपनी के पास चली जाएगी तो यह कुछ ऐसे techniques थे कुछ ऐसे documents लाए थे, गोरों ने जिसके वज़ए से लोगों के अंदर बगाउत की feeling आ गई और उन्हेंने reward करना बहतर समझा आवाइट, थोड़ा सा और आगे देख लेते है और क्या होता था यहाँ पर जो traditional agriculture था उसको खतम कर दिया था, उन्हें नएने system इंडरूस किये था, जिसके वज़ए से जो present के condition थी वो बहुत ही ज़्यादा काबले रहें थी, बहुत ही ज़्यादा बोरी हो चाहिए थी miserable condition थी, presence की ठीक है, अब हम देख लेते है MC काउस की format में question क्या कहता है, पहला question देख लेते है the root of 1857 reward lay जो root है ना, मतलब जो मतलब क्या कहते है, कि root क्यों होई थी 1857 की, ये लड़ाई क्यों होई थी कहता है bluntly discrimination of policies जो policies बनाए जाते थे, वो इंडिया के हित्मे नहीं थी इंडिया के favor में नहीं थी, वो बिरिटिश के हित्मे थी और बिरिटिश के favor में थी exploitative and revenue policies तो बिरिटिश जो थे, वो यहाँ पे इंडिया को उनकी आदत रहती, इससे वज़ए से ये एक rude मान सकते हैं हम इसको ये था immediate class, ठीक है, immediate class अगर आप बोलेंगे तो आप बोलेंगे, greased cartilages, ये क्या था जो gun थी, उसमें जो cartilages used होते थे, वो किसके बने होते थे मतलब वो थे, grease and cow की, नहीं, वो grease किसके थी एक तो थी cow fat cow fat and pig fat ठीक है ना, pig fat में मतलब वो बने हो जे थे और इस वज़ए से ये religious sentiment को hurt कर रहा था हो, तो इस वज़ए से ये बगा हो थी, एक immediate cause आप मान सकते हैं है, इस का राज़ आप से राज़ आप जाएगा all of the ये इस वज़ए से क्या वज़ए से क्या वज़ए तो तुम किसी को भुखा रगोगे ठीक है, कुछ भी करोगे ठीक है बट जब तुम उसके religion भी attack करोगे ना by guard वो नहीं चुप रहने वाला तो इसलिए, इसलिए किसी के religion को मत शेड़ो, जो जैसा कर रहा है, ठीक है, आप उसको बोल सकते हैं, ये ठीक है, ये गलिद है, बठाँ तुम उसको गलिद नहीं कर सकते, उसकी sentiments को उसकी feeling को hurt नहीं कर सकते, आगे चलते हैं, next क्या होता है to which regiment did मंगोल पांडे belong मंगोल पांडे गराम देखें, तो ये पहला शहीद माना जाते है, 1857 को, और ये question है यहाँ पे, ये कौन सी regiment से बिलांग करते थे तो ये थे 34 native infantry ये याद रखना, इसे question बहुत बार पुछे जा चुके हैं भाई, रटा मार के याद कर लो आया समझा आपको, next देख लेते हैं next किया है who among the following leader of 1857 was the first to lay down her life his life, ठीक है न, his her life तो वो कौन से पहला शहीदा जो 1857 में सबसे पहले उसने अपनी जान दी, उसने reward किया फिर उसके बदले में उसको फांसी पर लटका दिया गया capital punishment मिली तो वो कौन से ऐसी अजीम हस्ती थी तो उनका नाम किया है भाई, उनका नाम है मेंगोल पांडे यह वाज़ा, first murder of 1857 आई होग इतना समझ आ रहा होगा आगे चलें, देखो क्या कहता है the revolt of 1857 was started by यह start किस ने किया था क्या बोलें कि आप जीमिदा ने किया था जीमिदा ने किया था, पिजर ने किया था या plantation worker ने किया था, अगर हम देखें तो यह start किया था, किसने surprise ने किया था हाँ, बाद में लोगों ने जवाइन किया, बढ़ हाँ अगर देखें मेरत मेरत नहीं मेरत के नवाब जब यह स्पॉई मेटिनी हुई थी तो गोर्नर जेनरल कौन था ठीक है आपको पता है कि इस पॉई मेटिनी अगाम देखें तो मिजेट कास था जो डल हाउजी लाडल हाउजी है ना अफकोर्स उसका फादर आप मार्डन इंडिया का जाता है मार्डन इंडिया का फादर उसका माना जाता है उसने बहुत काम किया उसने पॉस्टो में काम किया उसने रेलवे में काम किया उसने और क्या बतला एज़कूशन में उसने बहुत काम किया बहुत ज़्यादा उसने contribution की इंडिया के लिए बट वो अपनी Company को ज्याता किया बनाना चाहता था प्रस्फरस बनाना चाहता था अपनी Company को अपनी Country के लिए वो ज्याता करना चाहता था ठीक है और यह मानूं कि जो सबसे यंगस्ट वाइस रह था he was a lord Dalhousie and इसका यही mission था जब यह छोड़ा था ना हमारे बच्चे क्या कहता है जब छोड़े है कोई कहता है मैं पाइलेट बनूँगा कोई बनूँगा है मैं डक्टर बनूँगा कोई कहता है मैं इंजिनियर बनूँगा Dalhousie की बात करें बाई Dalhousie की बात करें जब यह छोड़ा था ना इसकूल में कहता था मुझे कुछ नी बनना मुझे इंडिया में जाके वहाँ पर गौवनर बनना है ठीक है न यह यह कहता था मुझे इंडिया में जाके गौवनर बनना है तो इसका यह बच्चमन था फिर इसके बाद आता है लॉट कैनिंग आ जाता है मैं कैनिंग यह बोलूँगा ठीक हा लॉट वर्ट तो शोड़ो यह आता है 1856 से लेकर 1856 से लेकर 1862 तक यह इतना डाइम यहां पर रहता है ठीक है और यह लास्ट गौवनर जेनलर था और फर्स्ट वाइसरे था तो यहां पर कौन कहते है तो लाट कैनिंग इसका डाई टांसर आ जाएगा आगे देख लेते हैं थोड़ा सा 1856 से 1862 तक और इसके वज़े से इंडिया का मंत्राला देखते था इंडिया का रिलेटर देखते था वह बनाए गयाँ घांड़िटन के अदर और इसका ज़ो लीडर था जो उसका हैड्डे था वो एक cabinet कि अपना लीगल वारस नहीं है हम क्या गरते हैं कोई और बचे अड़ाप्ट कर लेते हैं ताकि हमारी जो संपती है हमारी जो प्रपर्टी है वह उसका मालग बने और इसको कंटीनियू करें ऐसा माना जाता है ठीक है तो इसका राइट आंसर क्या जाएगा जल्दी से बताओ नाना साहब आगे चलें देखते हैं नेक्स्ट कोशन क्या कहते हैं विच अफ़ालूंग स्टेट वास तो बी अनेक्सेट बाइड डॉक्ट्रिन अफ लेप्स किता है कौन सी पहली स्टेट थी पिसली स्टेट थी जिसको हडप लिया गया था किसने हडबा था ये बई यह ह रही अंसर आजाएगा सतारा आजाएगा बड़ हर पने वाला बंदा था बलहावजी काफी बलमाश बंदा था यार उसने बहुत ज़्यादा टेरी कप्चर कर ली थी अपने टाइम में यह इंड़ा ने किया था आपको पता है क्या क्या हुआ था नो मोर डिसकुशन ओके रूलर ऑफ विचा वण फालंग स्टेट वास रिमूड फ्रम दी पावर यह गज़ब इस्तिया माले की एक बंदे को पाउड से हटा दिया क्या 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 गर गेव उसको चलाना नहीं आता अदलब एक प्रिंसली राजा था उसको हटा दिया हाँ और कोई भाना ना मि वह स्टेट चाहिए थी डलहाउसी ने कहा था कि यह जो अवध है ना भाई यह जो आजना तो कल हमारे गोद में आग गरेगा तो देखो जो अवध का गोवनर था उसका जो अवर का गोड़र था वो नवह कर दिया गया ठीक है क्यों उसको का तुम्हें चलाना नहीं आता तो तुमने को लो यहां पर और इसको हमारे अंटे लेगा हम यहां पर अची तरह जे गोवनरंस करेंगे और लोगों की हित्मत करेंगे जो वो कर रहे थे याद रखने इस कांसर आ जागा अवध कांसर आ जागा बिहार में कांसर अजया गया तो यह था निपाल नहीं अफगानसान भी नहीं कोई ब नहीं ब नहीं यहां पर सिधा मायन मार बरमा जिसे उस दमाने में कहते थे याद रखना Buddhist console 5th और Buddhist console 6 ये दोनों बरमा में हुई हैं आपको चार तक याद है ना चो लास्ट किश्मीर में हुई थी कंडलवाना में जिसों किया था कनुशका ने अटेम्ट किया था ठीक है बट याद रखना 5 और 6 भी हो चीक है ये अफकोस लार सिगल पर नहीं थी और य क्या है तो ये कहा था वीडी सब्वर करना है मौनिक टोड एक्स्ट क्या कहता है दा हिस्ट्री दावार ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंसी बुक रिटेन भाई ये भी सेम है वीडी सब्वर कर भाई यह ने ये किया था सब कुछ जेख लेते हैं खुल अगेंस ब्रिटिश 1857 ब्रेली में किसने ये काम किया था चल्दी से बताएं ब्रेली में किया था खान बोहादर खान साब खान बोहादर खान साब ने ब्रेली में विरिवाल को लट किया था तो याद रखना अची तरह से बिर्जिस कदीर उसका नाम था ठीक है ना वाजद अली शाह साब की ब बेगम का नाम था, बेगम हजरत महला, बेगम बोले तो वाइफ, लखनाव के अंदर कौन था ब्रिटिश के खलाफ, जीनत महल, टन्टिय टोपे बेगम हजरत महल याद रखना बेगम हजरत महल लास्ट पे इनको कैप्चिनी किया गया ये निपाल की तरफ चले गई थे निपाल की तरफ ये चले गई थी एक्जाइल लेने के लिए इंपार्टन लीडर और असेसेट्स देख लेते हैं ठीक है ना बारकपूर अफकोर्स मेगल पांडिक वज़े स्टार्ट होता है देली में था बहादर शाह एन जनरल वक्तकान ये थे ठीक है लकनों में था बेगम हजरत महल अभी हमने पड़ा जांसी किरानी लक्षमी बाई और बिहार में था rejecting कि बरेली में था खान बहादर खान साथ गवालीर में था टांट्या टॉपे अहमदबाद एन बनारस में था मॉल्विल्या कतली एन कानपर पिन्दा नाना साथ लाई साहब निफवाफा वनाना साथ तांट्या टॉपे tiếp है आगा छलें नोम ब डिसक उनको किसने हराय था ठीक है ये कुछ इस तरह का क्वेशन है थोड़ा सा वोटिंग में आगे पीची होगे है बड़ याद रखने इसका राई टांसर आजाएगा हूज रोज हूज रोज थे उन्हेंने क्या किया था लक्षमी भाई को क्या हराया था मतलब तो कहां पे उनको हराय था तो इसका राई टांसर बताएं कोता की सराई कोता की सराई यहां पे उनको फाईनली डिफीट कर दिया गया था शी वाज ग्रेट लेट लेटर अफकोर्स नो डाउट और हुज रिस्पक्ट पर हर सर हुजरोज डिसक्राइब वूमेएं होमेज अच्छा यह जो थे ना हीजरोज इसने एक को कहा था बेस्ट एंड अड़ बिटर लीडर अफ ती रैबल इन्होंने कुसको का था यह उन्होंने लक्षमी बैगो का था ठीक किया ना और उसने का था मुझे हलका सयाद उसने का था There is the woman who is the only man among the crowd कुछ इसने का था यहां पे वो और लेटी हुई है वो और उसके मतलब मर के यहां पे पड़ी हुई है जो बहुत ही ज़दा बहादर जो मतलब में में से सिर्फ इतनी ज़दा बहादर थी इसका नाम था लाड पाम स्टर यह इसका रॉइ टांसर आजाएगा आगे क्वेशन देख लेते हैं विच आफ दी फालूइं के मिशन इस रिलेटर तु दी री आर्गनाइज़ेशन आफ ती इंडियन आर्मी वाज़े ग्रेट फुटबालर ओ क्या बंदा था एर्टी एज आफ 17 उसने फुटबाल इंटर किया था 1958 का फुटबाल उसने जीता था मुझे ऐसा लग रहा 1958 का फुटबाल जीता था और लगा तर ऐसा फर्स्ट पिलियर अपीली जिसने चार तीन फुटबाल जीते हैं ठीका ना अगर इसके फादर की बात करें उसका फादर वो ग्रेट बंदा था जिसने एक मैच में पांच गोल किया एक बंदे ने हैर उसने अपने पापा की रिकार ने तोड़ पाय था बट पील कमिशन याज रखना पील कमिशन लगा गया एक याज़ ने खो प्लानिंग नहीं थी अची तरह से अर्गनाईज़शन नहीं थी अची तरह से मनेज़ नहीं था इस वाज़ज से यह फील हो जाते है question का कहता है which one of the following area was not affected by revolt of 1857 कौन सा area था जो effect नहीं हो पाया ठीक है बताए इसका right answer आजाएगा चितोड यहाँ पे भी revolt हुआ यहाँ भी लखनों में भी वहा तो चितोड एक ऐसे जगह था चितोड जहाँ पे यह effect नहीं हो सका है और वहाँ पे इसका जंगारी ना पॉइंस सकी मैंने इंडियन केंग help एड़ इड़िश को यहाँ से बगाने के लिए काउंटर पार्टिस का किया है कि कुछ इंडियन हैं जो ब्रिटिश की help कर रहे हैं को यहाँ पे रखने में हाँ गज़ बेज़ती है मालिक हम कुछ ऐसे इंडियन हैं जिन्होंने अपनी life sacrifice कर दी कि ब्रिटिश को यहाँ से बगाओ तफ़ा करो इनको निकालो और कुछ और इंडियन हैं जिन्होंने क्या किया कि नहीं ब्रिटिश की help की क्या ता कि वो यहीं पे रहें और फर्दर साशन कर इनमेंसे कूं थे आफ़ कोस किया किए किए अफ मेवाद ने ब्रिटिश की help की या नहीं की हाँ इसने नहीं की भाई सिखने भी की I think so and सेंदिया जर्गवालियर ने भी की ब्रिटिश की help की इसका राइट अंसर आजाएगा option C इसका राइट अंसर आजाएगा option C नेक्स्ट कोईशन विर इस अ टॉम आफ भादर शाह जफर सिच्चिवेटेड देखो यह जो आखरी किंग था ना यह जो भादर शाह जफर दी सेकंड थे इनको इनका आखरी अरामगा मक्पराटोम कहां पे है तो इसका राइट अंसर आजाएगा सब मुगल यहाई पे हैं सब मुगल कोई आगरा में है कोई कंदहार में है कोई नियो दिली में है लेकिन यह बचरे रंगून में है मीलों दूर अबने जनम भूमी से तो यह बुक किस ने लिखी थे बाई जो बताएगा ना मान जाओंगा इसका राइट आजएगा एक कारल मैक्स एंड फाइनल कोईशन फार यू कोईशन किया कोईशन रीड कर लेते हैं ठीक है फो वाज अची तरह से पढ़ा है इसका टाइम पिरिट बता देता हूँ अब इसका नाम बताएं तो इसका नाम आप मज़े कमेंट सेशन बताएंगे तो भाई क्या चाड़ा आप कमेट नहीं करते हैं आंसर एटलिस कमेट में लिख दिया करो हमें सुजेशन दिया करो कि हम कौन सा नेक्स टापक लाएं जब आप सुजेशन देते हो तो हमें मोटिवेशन मिलती है हम नए-ने टापक लाते हैं वीडियो को ज़रूर लाकें लाइक करें अपने फ्रेंट के साथ जरूर शेयर करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइबर तो बनता है ठीक है तो मिल देंगे इस गड़ वीडियो में तब तक कि लिए अल्लाहाफ़स है वनाइस तर्म है थैंक यू